हेलो, इस वीडियो में हम डेटा टैब के get and transform data group के बारे में जानेंगे। तो इसका यूज़ क्यों होता है? अगर हम ये चाहते हैं कि ये हमारी शीट नंबर 1 है, इसमें हम कुछ इंपोर्ट करना चाहते हैं तो हम इसके द्वारा यहाँ पे इंपोर्ट करवा सकते हैं। तो इसमें बहुत से ऑप्शन आते हैं, जैसे यहाँ पे गेट डेटा, यहाँ पे क्लिक करेंगे मोर बटन पे, फ्रॉम फाइल यहाँ पे क्लिक किया तो फ्रॉम फाइल में ये जैसे वर्कबुक से यहाँ पे कोई इंपोर्ट करवाना चाहते हैं तो इंपोर्ट करवा सकते हैं, या फ्रॉम टेक्स्ट इससे इंपोर्ट करवा सकते हैं, या XML इससे इंपोर्ट करवा सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत से ये ऑप्शन है, इनके द्वारा यहाँ पे हम अपनी शीट में कुछ भी इंपोर्ट करवा सकते हैं। इसके बाद ये फ्रॉम डाटाबेस, तो इसके द्वारा भी हम यहाँ पे इंपोर्ट करवा सकते हैं। और बहुत से यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन है जिनके द्वारा हम यहाँ पे कुछ भी इंपोर्ट करवा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ये दिया गया है जैसे फ्रॉम टेक्स्ट, तो फ्रॉम टेक्स्ट मतलब कुछ भी हमने नोटपैड में कुछ बनाया हुआ है उसको यहाँ पे इंपोर्ट करवा सकते हैं। तो इसको करके देखते हैं। ये फ्रॉम टेक्स्ट नोटपैड पे हमारी यहाँ पे एक फ़ाइल बनी हुई है, इसको हम यहाँ पे मिनिमाइज़ करेंगे। इसके बाद यहाँ पे तो ये देखो अमित नाम की फ़ाइल हमने यहाँ पे नोटपैड पे बनाई हुई है, इसको ओपन करके देखते हैं। ये ओपन किया, ओपन करने के बाद ये देखो यहाँ पे नेम लिखे हुए हैं अमित, इसके बाद ये सब्जेक्ट है इंग्लिश, हिंदी, मैथ, साइंस, और इसके यहाँ पे नीचे मार्क्स दिए गए हैं। तो ये हमने यहाँ पे जैसे नेम लिखा हुआ है, उसके बाद कीबोर्ड से टैब की प्रेस की हुई है, उसके बाद इंग्लिश लिखा हुआ है, फिर टैब की प्रेस की हुई है, इसके बाद हिंदी, फिर टैब की। तो इसी तरह ये हमने नीचे ये जैसे ये रो नंबर 1 है, यहाँ पे अमित, अमित के बाद यहाँ पे टैब की प्रेस की, 55 लिखा, फिर टैब की प्रेस की, 66 लिखा है, फिर टैब की प्रेस की। तो टैब की का यूज़ हम इसलिए करते हैं ताकि ये जो डेटा है, जैसे नेम है, ये नीचे नेम लिखे हुए हैं अमित, रोहित, दिनेश, बॉबी, तो ये जो है एक कॉलम में आए, और ये इंग्लिश सब्जेक्ट है, इसके नीचे मार्क्स है, ये एक कॉलम में आए, हिंदी है, इसके नीचे यहाँ पे मार्क्स, ये एक कॉलम में आए। तो इसीलिए हम यहाँ पे टैब की प्रेस करते हैं नोटपैड में ताकि ये कॉलम में बन जाए। इसके बाद इसको यहाँ से क्लोज करते हैं। यहाँ पे एक्सेल को ओपन किया, ओपन करने के बाद यहाँ पे हम फ्रॉम टेक्स्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कहाँ पे ये फाइल है, यहाँ पे डेस्कटॉप पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे अमित, ये फाइल नेम यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फाइल नेम ये अमित यहाँ पे आ गया। इसके बाद इसको इंपोर्ट करेंगे। ये देखो यहाँ पे इंपोर्ट पे क्लिक किया। इंपोर्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये फाइल आ जाएगी। ये देखो ये फाइल यहाँ पे आ चुकी है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इस फाइल को यहाँ पे लोड करेंगे। ये देखो लोड यहाँ पे क्लिक किया।
लोड पे क्लिक करने के बाद ये डेटा जो है, ये देखो ये डेटा यहाँ पे बन के आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे अमित नाम की यहाँ पे फाइल आ गई है। ये बता रहा है कि 4 रो लोडेड, 4 रो यहाँ पे लोड हो चुकी हैं। ये देखो जैसे 1 2 3 4। तो इस तरह से हम यहाँ पे कोई भी नोटपैड से अगर डेटा लोड करना है तो हम इसके ज़रिए यहाँ पे लोड करवा सकते हैं। ये यहाँ पे फिल्टर लगा हुआ है। अगर हम ये चाहते हैं कि हमें केवल 2 ही नेम यहाँ पे चाहिए तो हम यहाँ पे अनचेक करेंगे और अमित और बॉबी यही नेम हमें चाहिए। ओके पे क्लिक किया, ये देखो ये 2 नेम यहाँ पे आ जाएंगे। अगर सभी चाहिए फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे, सिलेक्ट ऑल यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ओके पे क्लिक करने के बाद जितनी भी रोज़ अमित फाइल में थी ये सभी यहाँ पे आ जाएंगी। तो इस तरह से नोटपैड के डेटा को हम यहाँ पे लोड करवा सकते हैं। इसके बाद फिर यहाँ पे डेटा टैब पे जाएंगे। डेटा टैब पे क्लिक करने के बाद अगला जो ऑप्शन है यहाँ पे From Web है। From Web का मतलब ये होता है जैसे हमने यहाँ पे From Web पे क्लिक किया, From Web पे क्लिक करने के बाद ये From Web डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे हम URL भरेंगे, भरने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो वो यहाँ पे इंपोर्ट होके आ जाएगा। इसके बाद इसको यहाँ पे कैंसिल करते हैं ये। इसके बाद यहाँ पे शीट नंबर 1 यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अगला जो ऑप्शन है वो है From table Range. तो From table Range कोई भी अगर हमारे पास फाइल बनी हुई है, हम चाहते हैं कि उस फाइल में कुछ कॉलम हमें चाहिए, बाकी नहीं चाहिए, तो यहाँ से हम From table Range के ज़रिए अपने डेटा को यहाँ पे इंपोर्ट करवा सकते हैं। इसको मिनिमाइज़ करते हैं और यहाँ से यहाँ पे डॉक्यूमेंट पे क्लिक किया। इसके बाद ये जो फाइल है इसको यहाँ पे हम लेंगे, यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये फाइल यहाँ पे ओपन हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे शीट नंबर 1 यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये सारा डेटा हम यहाँ पे लेंगे, कॉपी किया, इसके बाद इसको मिनिमाइज़ किया और ये फाइल हमने ओपन की। यहाँ पे हमने इसको पेस्ट किया। पेस्ट करने के बाद ये डेटा यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो इसको यहाँ पे हम ऑटो फिट कॉलम विड्थ यहाँ पे करेंगे, ये हो गया। इसके बाद क्या करेंगे, हम यहाँ पे डेटा टाइप पे जाएंगे और यहाँ पे From table Range, तो ये जो टेबल है यहाँ पे हम रेंज सेलेक्ट करेंगे कि हमें क्या क्या चाहिए। जैसे सपोज करो हमें यहाँ पे 3 कॉलम चाहिए, serial number, name, row number, यही चाहिए हमें, बाकी नहीं चाहिए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे डेटा टाइप पे जाएंगे, From table Range यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी, पूरी सिलेक्ट होके आ जाएगी। लेकिन हमें ये सारी रेंज नहीं चाहिए, हमें केवल यहाँ पे 3 कॉलम चाहिए, serial number, name, row number, तो हम इन्हीं को सिलेक्ट करेंगे। ये देखो ये तीन कॉलम हमने सेलेक्ट किए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे my table has header, अगर यहाँ पे हम हेडर इसको लेना चाहते हैं ऐसे ही, तो हम इसको चेक करेंगे। तो इसको चेक किया, ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये जो टेबल है ये बन के आ जाएगा। ये बनने के बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसको लोड करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये देखो ये टेबल यहाँ पे बन के आ जाएगा, जिसमें कि हमारी तीन कॉलम है, serial number, name, row number. अगर इसमें ये फिल्टर लगे हुए हैं, अगर हम ये चाहते हैं कि हमें ये तीन रो ये चाहिए, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और सेलेक्ट ऑल इसको अनचेक करेंगे और यहाँ पे जो जो रो चाहिए, जैसे अमित, दिनेश, नमन, ये तीन रो है, ये हमें चाहिए। इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ये तीन रो यहाँ पे आ जाएंगी। इसके बाद सभी चाहिए, यहाँ पे फिर क्लिक करेंगे और इसको सेलेक्ट ऑल यहाँ पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे, ये सभी आ जाएंगे। तो इस तरह से हम इसको इंपोर्ट करवा सकते हैं। इसके बाद डेटा टाइप में अगला जो है वो है recent sources. तो ये जो जो हमने रिसेंट ओपन किया होगा वो यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी। अगर किसी को भी हम यहाँ पे कनेक्ट करना चाहते हैं, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसे अमित ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक किया, कनेक्ट पे क्लिक करेंगे, ये यहाँ पे आ जाएगा। तो इसके बाद इसको क्लोज करेंगे। इसके बाद फिर यहाँ पे हम कोई नई शीट लेंगे। नई शीट लेने के बाद यहाँ पे अगला जो है वो है एग्जिस्टिंग कनेक्शन, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो यहाँ पे कनेक्शन हमने एग्जिस्ट किया हुआ है ये वो यहाँ पे आ जाएगा। जैसे ये अमित ये किया हुआ है जैसे। इसके बाद अगर इसको ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे। ओपन पे क्लिक करने के बाद इंपोर्ट डेटा कैसे इंपोर्ट करना चाहते हैं टेबल से, जो ऑप्शन हम यहाँ पे लेंगे वैसा ही ये टेबल बन के आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट को लेंगे टेबल, इसके बाद ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो अमित नाम की फाइल यहाँ पे इंपोर्ट होके आ जाएगी। तो इस वीडियो में हमने डेटा टाइप के get and transform data group के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।